नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिनेश कुमार और आप देख रहे हैं pen dot news and entertainment. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कामिनी राय के बारे में, जिनका आज जन्मदिन है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। गूगल के डूडल में आज कामिनी राय, जाने क्या है उनका जीवन परिचय। गूगल ने आज अपना डूडल बंगाली कवयित्री, ऐक्टिविस्ट एवं शिक्षाविद कामिनी राय को समर्पित किया है। 12 अक्टूबर 1864 को तत्कालीन बंगाल के बाकेरगंज जिले में में जन्मी कामिनी राय की आज 155वीं जयंती है। महिला अधिकारों के लिए समर्पित रहने वाली कामिनी राय भारत की ऐसी महिला हैं जिन्होंने ब्रिटिश इंडिया में ग्रेजुएशन ऑनर्स किया था। संप्रभ्रांत परिवार में जन्मी राय के भाई कलकत्ता के मेयर रहे थे और उनकी बहन नेपाल के शाही परिवार की फिजिशियन थी। भारतीय उपमहाद्वीप के उस दौर में उन्होंने महिला के अधिकारों और उनकी पढ़ाई की वकालत की जब कोई कुप्रथाएं समाज में मौजूद थी। कामिनी राय की बहुमुखी प्रतिभा को आप इससे भी ज़्यादा समझ सकते हैं कि उन्होंने बचपन में ही गणित में रुचि थी, लेकिन आगे की पढ़ाई उन्होंने संस्कृत में की थी। कोलकाता स्थित बेथुन कॉलेज में उन्होंने अठारह सौ छियासी में बीए ऑनर्स किया था और फिर वहीं टीचिंग करने लगी थी। राष्ट्रवादी आंदोलनों में बनी हिस्सा महिलाओं के लिए रही समर्पित कामिनी राय। कॉलेज में ही उन्होंने एक स्टूडेंट अम्बला बोस से मुलाकात हुई थी। अम्बला महिला शिक्षा और विधवाओं के लिए काम करने में रुचि रख, रखती थी। उनसे प्रभावित होकर कामिनी राय ने अपनी ज़िंदगी में महिलाओं के अधिकारों के लिए समर्पित करने का फैसला कर लिया था। कामिनी राय ने एल्बर्ट बिल का भी समर्थन किया था। वाइसराय लॉर्ड रिपन ने कार्यकाल के दौरान अठारह सौ तिरासी में एल्बर्ट बिल लगाया गया था, जिसके तहत भारतीय न्यायाधीशों को ऐसे मामलों की सुनवाई का भी अधिकार दिया गया जिनमें यूरोपीय नागरिक शामिल होते थे। इसका यूरोपीय समुदाय ने विरोध किया, लेकिन भारतीय इसके समर्थन में आंदोलन करने लगे। महिलाओं को वोट के अधिकार के लिए चलाया कैंपेन। 1909 में पति केदारनाथ रॉय के देहांत के बाद जब बंग महिला समिति से जुड़ी और महिलाओं के मुद्दों के लिए पूरी तरह से समर्पित हो गई। कामिनी राय ने अपनी कविताओं के जरिए महिलाओं में जागरूकता पैदा करने का काम किया था। यही नहीं, तत्कालीन बंगाल में महिलाओं को वोट का भी अधिकार दिलाने के लिए उन्होंने लंबा कैंपेन चलाया था। आखिर में 1926 में आम चुनाव में महिलाओं को वोट डालने का अधिकार दिया गया था। 1933 में उनका देहांत हो गया। दोस्तों, आज कामिनी रॉय के बारे में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप तक। धन्यवाद।